हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी एकदम एक नंबर होने वाली है और ये रेसिपी ऐसी है कि जिसे आप एक बार बनाकर खिला देंगे वो आपसे दोबारा बनाने की जिद ज़रूर करेंगे। और आप इसको सुबह शाम के नाश्ते में या फिर आप इसको बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए देर न करते हुए इस नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ता को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक मिक्सी का जार ले लेंगे और उसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा और इसी के साथ डालेंगे आधा कप सूजी। आप चाहे तो सिर्फ गेहूं के आटा या फिर सिर्फ सूजी से भी इसे बना सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए अगर दोनों चीज़ों को मिक्स करके हम बनाएंगे तो नाश्ता हमारा क्रिस्पी और फूला फूला बनकर तैयार होगा। और अब इसमें डाल लेंगे 2 हरी मिर्च, जिसको इस तरह से तोड़ कर डालेंगे ताकि ये अच्छे से पिस जाए। और इसी के साथ डालेंगे एक बड़े साइज के उबला हुआ आलू। आप चाहे तो इसकी जगह पर कच्चा आलू भी ले सकते हैं, लेकिन उबले हुए आलू से इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। अब जिस कटोरी से हमने गेहूं का आटा लिया है उसी कटोरी से एक कटोरी पानी लेंगे। मिक्सी का जार का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसे पीस लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको पीस लिया है, बैटर बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। अब इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी इसी तरह का होना चाहिए। इसे ना ही हम ज़्यादा पतला रखेंगे इसको और ना ही इसे ज़्यादा गाढ़ा कर लेंगे। मिक्सी के जार में थोड़ा सा बैटर लगा हुआ है तो बिल्कुल एक चम्मच पानी डालेंगे इसमें और इसे भी बाउल के अंदर ले लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, एक चम्मच के करीब ही डालिएगा, नहीं तो बैटर पतला हो जाएगा। तो अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले आधा चम्मच अजवाइन लेंगे और हाथों पर इसे लेते हुए हल्का सा क्रश कर लेंगे। क्रश करने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पे एक छोटी साइज का प्याज लिया जिसको बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है, उसे भी इसमें डाल लेते हैं। आधा चम्मच के करीब जीरा डालेंगे, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं क्योंकि हमने पहले नमक इसमें ऐड नहीं किया था। और अब इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे नाश्ते का लुक बहुत ही अच्छा आएगा। अब सारी चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये हमारा बैटर नाश्ता के लिए तैयार हो चुका है। इस नाश्ता को बनाने के लिए मैंने एक पैन में लगभग 2 चमचा तेल डालकर उसे गर्म होने के लिए रख लिया था। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। बैटर को इस तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे और भरकर इस तरह से एक चमचा बैटर लेंगे और पैन में डालते जाएंगे। बैटर को हम इस तरह से गिराएंगे तो बैटर खुद ही शेप ले लेगा और एक बार में जितना नाश्ता आ पाएगा हम पैन में डाल लेंगे। नाश्ते का साइज अपनी पसंद के अनुसार आप छोटा या बड़ा रख सकते हैं। मैं एक बार में 2 ही नाश्ता डाल रही हूँ। अब नाश्ता को पैन में डाल लेने के बाद इसके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा सा ऑयल इस तरह से उछाल कर डालेंगे ताकि ऊपर से भी ये हल्का हल्का सा सिकते रहे। जब नाश्ता एक साइड से सिक जाएगा तब इसको हम दूसरी ओर पलट लेंगे और दोनों ओर से उलटते पलटते हुए इसका कलर चेंज होने तक इसको फ्राई करेंगे।
इसे सेकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, 2 से 3 मिनट में ही एक बैच नाश्ता हमारा सेक कर तैयार हो जाता है। और इसे सेकते समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर इसको नहीं सेकेंगे, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, इसे मैंने दोनों ओर से उलटते पलटते हुए गोल्डन और क्रिस्पी होने तक सेक लिया है। इसे अब बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। मैं इस नाश्ते को सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे ज़्यादा तेल में डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और जब हम इस तरह से नाश्ते को हल्का हल्का से दबाएंगे तो ये फूल भी जाएगा। आप देख सकते हैं ये हल्का हल्का सा फूल भी रहा है। अब इसको दूसरी ओर पलट कर भी सेक लेते हैं, इसे भी पलट लेते हैं। आप देख सकते हैं दूसरा नाश्ता भी हमारा किस तरह से फूल रहा है और आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी सी कलर आई है। देखने में ही बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहा है ये नाश्ता। तो देखिए मैंने नाश्ते को इस तरह से उलटते पलटते हुए और हल्का सा दबाते हुए इसे भी फ्राई कर लिया है। ये हमारा दूसरे बैच का नाश्ता भी सिक कर तैयार हो चुका है। इसको भी हम प्लेट में ही निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा केवल 5 मिनट में बहुत ही शानदार सा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो अगली बार जब कुछ समझ ना आ रहा हो कि नाश्ते में क्या बनाया जाए तो आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए। और आप इस नाश्ते को केवल 5 से 7 मिनट में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं बिना किसी झंझट के। रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अगर आपको थोड़ी भी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।